हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। class 9th के लिए नवोदय में एडमिशन के लिए class 9th के लिए फॉर्म निकल चुके हैं, यानी कि JNVST Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test class 9th, जिसको हम लोग lateral entry भी बोलते हैं, उसके लिए फॉर्म निकल चुके हैं। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि फॉर्म को कैसे भरना है, Last date क्या है, एज वगैरह के बारे में बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Last date डिस्कस करेंगे, Eligibility, एग्जाम का डेट क्या है, फॉर्म भरने की Last date ये वाली है ना, और फॉर्म कैसे भरना है, Reservation क्या है, कितनी सीट्स हैं, एग्जाम का pattern क्या है, सिलेबस क्या है, तो बहुत सारी चीजें। इसके अलावा भी कुछ कुछ पॉइंट्स अगर बचेंगे तो मैं डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो डिटेल होने वाली है, बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है अगर आप 9th क्लास की तैयारी कर रहे हो या फिर 9th क्लास का फॉर्म भरने वाले हो Navodaya Vidyalaya के लिए। तो, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं किया है तो। चलो ठीक है, तो सबसे पहला ही पॉइंट अपन डिस्कस कर लेते हैं कि फॉर्म को भरना कैसे है। आखिर में Navodaya Vidyalaya का फॉर्म देखो निकल चुका है JNVST 9th के लिए। तो फॉर्म को भरने के लिए एक वेबसाइट पे आपको जाना है, Navodaya dot G O V dot in. ये देख लो, वेबसाइट का एड्रेस नोट कर लो, Navodaya N A V O D A Y A Navodaya dot G O V dot in. इस वेबसाइट को आप अपने मोबाइल के ब्राउजर में, चाहे आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के ब्राउजर में खोल सकते हो। और ब्राउजर में ब्राउजर खोलने के बाद आपको कुछ इस तरह का मैं दिखा देता हूं आपको वेबसाइट पे ही जाके कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। तो इस तरह की वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। देखो इस तरह की वेबसाइट आपके सामने ये खुल जाएगी, ये वेबसाइट, ठीक है। अब यहाँ पे पहला ही लिंक आपको दिख रहा है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको पहला ही लिंक दिख रहा है कि click here to submit online application form for class, class ninth lateral entry selection test 2022, ठीक है। तो यहां पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, यहां पे आपको क्लिक करना है। यहां पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको देखो एक दूसरी वेबसाइट पे ले जाया जाएगा, ये वाली लिंक है, या डायरेक्ट आप ये वाली लिंक भी खोल सकते हो, N V S admission class nine dot in, या फिर सिंपल सी बात है ना, इस पे आ जाओ, यहाँ पे क्लिक कर लो, यहाँ पे आ जाओगे। अब दो फेजेस में रजिस्ट्रेशन आपको करना है, दो फेज में रजिस्ट्रेशन करना है। कहने का मतलब देखो यहाँ पे click here for phase one registration है ना, तो यहाँ पे क्लिक करना है, जो चलता हुआ दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे अभी यूजर नेम पासवर्ड आपको अभी नहीं मिला होगा, जब आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर लोगे तब आपको यूजर नेम और पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पे मान लो मैंने क्लिक किया तो ये देखो अब यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, तो मान लो मैं भी मैंने हरियाणा कुछ भी सेलेक्ट कर लिया ऐसे ही, ठीक है। और उसके बाद से आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो डिस्ट्रिक्ट मान लो कुछ भी ऐसे सेलेक्ट कर लिया और जमा करना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे देखो अपना नाम लिखना है, मोबाइल नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालना है। तीन चीजें डालने के बाद जब आप सबमिट करोगे ना, यहाँ पे सबमिट करोगे, मान लो मैं कुछ भी यहाँ पे डाल देता हूँ एक मिनट रुको ना, तो मैं थोड़ा सा टाइम लगेगा, आ, मान लो कि मैंने कुछ भी यहाँ पे कुछ भी डाल दिया, भर दिया, और उसका मोबाइल नंबर में भी मान लो कि कुछ भी मास्टर ऐसे भर देता है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, बस ये 10 अंक का होना चाहिए। और यहाँ पे मान लो मैं जनवरी 2010 2009 सेलेक्ट कर लेता हूँ कोई भी डेट, ठीक है। अब यहाँ पे एक कैप्चा जो दिया हुआ है ये डालने के बाद, अच्छा सारी चीजें डिस्कस करूंगा जो मैंने बोला था ना कि आपके साथ डिस्कस करूंगा, वो सब चीजें डिस्कस करूंगा, तो जाना नहीं। अभी देखो three N X M G E three X three X M G and E, ठीक है। और मैं इसको सबमिट करता हूँ। अब यहाँ पे सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखो क्या लिख रहा है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन। अच्छा, दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। एक तो मोबाइल नंबर आप जो डालोगे वही मोबाइल नंबर, उसी मोबाइल नंबर पे आपका पासवर्ड जाएगा। देखो यूजर नेम आप अभी आपको मिल गया यहाँ से, है ना, यहाँ से आपको यूजर नेम मिल गया। रुक जाओ, मैं कलर मैंने शायद दूसरा सेलेक्ट कर लिया है। हाँ, तो ये आपको यूजर नेम मिल गया है। ओहो, पता नहीं क्यों यहाँ पे लिखा नहीं जा रहा है, चलो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यूजर नेम आपको मिल गया है और ये कह रहा है कि आपका पासवर्ड जो है ना, आपका पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। देखो password has been sent to given mobile number, तो आपका पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। तो जो मोबाइल नंबर आप डालोगे उसी में पासवर्ड चल जाएगा। तो यूजर नेम पासवर्ड अब आप, आप, आपका हो गया, अभी आपको मिल जा। अब देखो यूजर नेम पासवर्ड हो गया। अब आपको क्या करना है ना, अब आपको क्या करना है कि उसी वेबसाइट पे फिर से जाना है पीछे, तो जहां यूजर नेम और पासवर्ड का था ना ऑप्शन, रुक जाओ, यूजर नेम एंड पासवर्ड का ऑप्शन था यहाँ पे, यहाँ पे जो यूजर नेम पासवर्ड अभी अभी आपको मिला है वो चीज डालनी है और आगे प्रोसीड करना है। फिर आपको बहुत ज्यादा डिटेल्स भरनी होंगी, मतलब अब मेन फॉर्म तो अभी भरना है ना, जहां पे आपको फोटो अपलोड करना पड़ेगा, सिग्नेचर अपलोड करना होगा, तो बहुत सारी डिटेल्स भरनी होगी, तो वहां पे आप भर सकते हो। अगर आपको चाहिए होगा ये चीज की कैसे भरना है तो मैं एक वीडियो बना दूंगा, आप कॉमेंट में लिख देना कि गुरुजी एक वीडियो बना दो कि कैसे डिटेल फॉर्म भरना है, ठीक है। तो ऐसे तो आपको फॉर्म भरना है, इस वेबसाइट पे जाना है navodaya dot G O V dot in पे, यहाँ पे क्लिक करना है और आप फॉर्म भर सकते हो। चलो जी, ये आपने बात कर ली कि फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है। अच्छा, अगर आप 9th क्लास की तैयारी कर रहे हो या फिर 9th क्लास में हो, 8th क्लास में हो, तो अगर आप 9th क्लास के सीबीएसई की तैयारी कर रहे हो या फिर आप डॉक्टर इंजीनियर बनना चाहते हो, आईआईटीज़ की तैयारी कर रहे हो, मेडिकल की तैयारी कर रहे हो, तो अनअकैडमी आपके लिए एक COMBO OFFER लेके आया है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे ना हम, लेकिन ये पहले देख लो, एक काम की चीज है। अनअकैडमी आपके लिए एक COMBO OFFER लेके आया है कि अगर आप सीबीएसई, सीबीएसई का 9th का को, 9th और 10th प्लस आईआईटी का, IIT JEE का कोर्स या फिर आप मेडिकल का कोई भी कोर्स लेते हो, मतलब ये कॉम्बिनेशन में है ना, नाइन टेंथ का, नाइन टेंथ का 2 साल का कोर्स और इसके साथ ही साथ अगर आप आईआईटी या फिर NEET का या फिर IIT JEE का या फिर NEET का अगर आप कोर्स कॉम्बिनेशन में, कॉम्बो में लेते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, जहां से आप कॉम्बिनेशन परचेस ये कर सकते हो। तो अगर आप ये लेते हो तो आपको 2 साल की एक्स्ट्रा प्रिपरेशन कराई जाएगी। मतलब देखो, आप तो ले रहे हो 9th और 10th के लिए, ठीक है, लेकिन इसके अलावा आपको 11th और 12th की भी प्रिपरेशन कराई जाएगी, यानी कि 2 साल की फीस में आपको 4 साल की प्रिपरेशन कराई जाएगी, है ना कमाल की बात। तो 2 साल की फीस में 4 साल की प्रिपरेशन कराई जाएगी। साथ ही साथ जो आपने IIT JEE का कोर्स इसके साथ ले रखा है ना, वो भी 2 साल और एक्सटेंड हो जाएगी, यानी कि IIT JEE का भी ये आपको 4 साल तक प्रिपरेशन कराया जाएगा। और या फिर अगर आपने NEET का ले रखा है, अगर आप मेडिकल की तैयारी करना चाहते हो, अगर आप एम्स वगैरह में जाना चाहते हो, तो ये भी आपको 4 साल के लिए मिलेगा। अच्छा, और एक खास बात अभी और है कि एक्चुअल प्राइस जो इसका है ना 2 सालों के लिए वो है 81,000 एंड अभी ऑफर प्राइस चल रहा है 64.5 के।
तो ये offer 20 तारीख तक ही खत्म होने वाला है, तो आप जल्दी से इसको इनरोल कर लेना। तो ये वही चीज़ मैंने यहाँ पे बता रखा है कि IIT JEE class 9 class tenth का अगर आप लेते हो तो आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ फ्री में मिलने वाला है, मतलब आगे दो ईयर एक्सटेंड होने वाले हैं। अच्छा, आपको अगर टेन परसेंट का और भी डिस्काउंट चाहिए तो द्रोण कोड का यूज कर लेना। द्रोण कोड का यूज करोगे किसी भी पेड सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन पे, कोई जरूरी नहीं है कि यही क्लास, कोई भी चीज अनअकैडमी के ऐप के अंदर कोई भी चीज अगर आप पेड सब्सक्रिप्शन लेते हो तो द्रोण कोड का यूज करके आप टेन परसेंट का डिस्काउंट वहां पे इंस्टेंट डिस्काउंट पा सकते हो। तो D R O N Drona code का यूज जरूर करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। चलो अभी बात कर लेते हैं कि हम लोग की क्या क्या एलिजिबिलिटीज वगैरह है, ये सारी चीजें बात कर लेते हैं। तो 650 फंक्शनल Navodaya Vidyalaya है कुल मिलाकर के। जो एग्जाम की डेट है वो है सैटरडे 9th अप्रैल 2022। तो आपके पास अभी काफी समय है प्रिपरेशन का, तो प्रिपरेशन जल्दी से आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए, है ना। सैटरडे को होगा 9th of April, date note कर लो आप, 9th of April को ये होने वाला है। इसके अलावा जो आ, अपना आपका Last date है application का वो है इकतीस October. तो इकतीस October बेटा Last date है अभी। तो ये application के application डालने में ज़्यादा टाइम नहीं है अपने पास डालने के लिए, तो जल्दी से application को फिलअप कर देना। हालांकि प्रिपरेशन के लिए काफ़ी समय है अभी, लेकिन जितनी जल्दी प्रिपरेशन स्टार्ट करें उतना ही अच्छी बात है आपके लिए, ठीक है। चलो आ, कुछ और चीजें देखो, एक तो ये हम कह रहे थे कि इसकी Eligibility के बारे में डिस्कस करते हैं। Eligibility के बारे में कंफ्यूजन आपको बिल्कुल नहीं रखना है, Reservation के बारे में भी बात करेंगे। तो Eligibility का देखो ऐसा है ना कि जिस भी Navodaya Vidyalaya में आप फॉर्म भरना चाहते हो, सपोज करो कि मैं गोरखपुर के Navodaya Vidyalaya में फॉर्म भरना चाहता हूं, तो उस Navodaya Vidyalaya में मैं पढ़ रहा हूं, ये कंडीशन होना चाहिए। मतलब किस क्लास में, एट्थ क्लास में। अगर मैं एट्थ क्लास में पढ़ रहा हूं और गोरखपुर में फॉर्म डाल रहा हूं तो गोरखपुर के ही किसी एक स्कूल में मैं पढ़ रहा हूं, ये चीज कंडीशन होनी चाहिए। अगर आप गोरखपुर में नहीं पढ़ रहे हो तो गोरखपुर के Navodaya Vidyalaya में फॉर्म नहीं डाल सकते हो। जिस जिले में फॉर्म डालना चाहते हो उसी स्कूल में आप पढ़ रहे हो और एट्थ क्लास में आप पढ़ रहे हो, ये सीधी सी बात है, ठीक है। और, और देखो, अगर आपका, अगर आपने class एट्थ ऑलरेडी पास कर लिया है तो आप एलिजिबल नहीं हैं, ठीक है। एट्थ आप पढ़ रहे होने चाहिए, मतलब इस साल अगर मैं फॉर्म भर रहा हूं तो इस साल मुझे एट्थ में होना चाहिए। अगर मैंने ऑलरेडी एट्थ पास कर लिया है, अगर मैं 9th में आ गया हूं तो मैं एलिजिबल नहीं हूं। किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से या फिर गवर्नमेंट स्कूल से आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है। अभी डेट ऑफ बर्थ की अगर हम लोग बात करें तो डेट ऑफ बर्थ जो होनी चाहिए 12 से 16 साल के बीच में होनी चाहिए, लेकिन ये एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ मतलब एज नहीं है, एग्जैक्ट एज आप मिला लेना कि एक पांच दो हजार छह से लेकर के तीस चार दो हजार दस के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि आप एक पांच दो हजार छह से पहले नहीं पैदा हुए हो और तीस चार दो हजार दस के बाद नहीं पैदा हुए हो, मतलब आपकी एज वही बारह से सोलह के बीच में लगभग लगभग है, ठीक है ना। अच्छा, अगर आपको, अगर मतलब बोर्ड को, मतलब Navodaya Vidyalaya को, समिति को या फिर स्कूल को किसी बार किसी चीज को लेकर कंफ्यूजन होता है आपके एज को लेकर के कि आपका एज ज्यादा है या फिर कम हो सकता है, तो वो मेडिकल बोर्ड को भेज सकता है चेकिंग के लिए, जांच के लिए। तो इस चीज का ध्यान रखें कि सही सही एज डालो भाई, ठीक है। चलो अभी कुछ Reservation की बात करते हैं। तो Reservation इसमें भी होना है, जैसा कि मैंने आपको कई वीडियोस में बताया कि Reservation होता है Navodaya Vidyalaya के एंट्रेंस एग्जाम में, तो Reservation इसमें भी होना है। तो इसमें Reservation का कुछ ऐसा सीन है कि मान लो कि एक मिनट मैं तुम्हें समझाता हूं शुरू से। मान लो कि 80 बच्चों ने नवोदय के सिक्स क्लास में एडमिशन लिया, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी रिजर्व सीटें होती हैं ना, एससी की सीटें, फिर एसटी की सीटें, फिर ओबीसी की, उसके अलावा फिर गर्ल्स की सीटें रिजर्व होती हैं, तो बहुत सारी रिजर्व सीटें हैं। अब मान लो कि 80 में से ना, 80 में से मान लो कि 15 एससी स्टूडेंट थे, 15 में से एक एससी स्टूडेंट अगर चला गया तो 14 बचे, यानी कि जो ये सीट खाली हुई ना बेटा, ये जो सीट खाली हुई वो किसके लिए है, वो एससी स्टूडेंट के लिए ही है। इस पे ओबीसी और गर्ल्स ये सब या फिर जनरल के स्टूडेंट फॉर्म नहीं भर सकते, समझ रहे हो। तो जो बच्चा नवोदय में ये छोड़ के सीट गया होगा वही सीट खाली होगी, तो उसी हिसाब से एडमिशन होगा। अब ये आपको कैसे पता चलेगा कि क्या गुरुजी कौन से कौन सी सीट खाली है किस Navodaya Vidyalaya में, तो ये भी मैं बताऊंगा, सब्र रखो, ये बताऊंगा कि कौन से Navodaya Vidyalaya में कौन सी सीट खाली है, मैंने बताया ना, पूरी डिटेल वीडियो है, ठीक है। तो अच्छा अभी देखो, आप जब ना एडमिशन के टाइम पे जाओगे तो अगर आप आपने क्वालिफाइंग मार्क्स निकाल लिए, मतलब आप पास हो गए हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका एडमिशन हो जाएगा। आपको वो कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो प्रोड्यूस करना होगा, दिखाना होगा वहां पे, इसके बिना एडमिशन नहीं होगा। आपको आपके मार्क्स की रीचेकिंग, मतलब आपकी कॉपी की रीचेकिंग नहीं होने वाली है। और ठीक है, बस यही छोटी मोटी चीज़ें थी। अभी कुछ और बातें कर लेते हैं हम लोग। ये तो मैंने बता ही दिया कि आपको जो है सर्टिफिकेट दिखाना होगा, ठीक है। अब Exam pattern के बारे में बात कर लेते हैं। एग्जाम का जो पैटर्न है ना, पैटर्न में देखो एक तो चार सब्जेक्ट अपने पास आने वाले हैं, हम जानते हैं इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स और साइंस। इंग्लिश जो है पंद्रह मार्क्स के, हिंदी पंद्रह मार्क्स के, मैथ्स पैंतीस मार्क्स के और साइंस पैंतीस मार्क्स के। और ये टोटल एक एक क्वेश्चन होंगे, मतलब एक क्वेश्चन एक एक नंबर का, समझ रहे हो, एक क्वेश्चन एक एक नंबर का। तो पंद्रह पंद्रह तीस और ये सत्तर मिलाकर के टोटल सौ क्वेश्चन और सौ नंबर का ये होने वाला है। सिलेबस के बारे में, सिलेबस आपको कहां से मिलेगा बताता हूं अभी, ठीक है। अच्छा, ये आप देख लो कि ये चीज, ये ये जो टेबल आपको दिख रहा है ना स्क्रीन के सामने, ये ये दिया हुआ है कि मध्य प्रदेश में भिंड डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीटें खाली हैं, तो जीरो। उसी तरह से मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीटें खाली हैं, तो एक सीटें टोटल खाली हैं, जिसमें से गर्ल्स के लिए वो सीट रिजर्व है। अब देखो सुनो, Reservation की बात ध्यान से समझना, ये लिस्ट कहां पे मिलेगी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और अभी बता भी दूंगा कि कैसे ये लिस्ट आपको डाउनलोड करनी है, सब्र रखो। लेकिन सबसे पहली बात ये समझो, आप Reservation के बारे में थोड़ी कहानी समझो कि जैसे कि मान लो ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट में, मान लो कि पहली बात तो ये पहले भिंड डिस्ट्रिक्ट में एक भी सीट खाली नहीं है, इसकी बात ही खत्म कर देते हैं, यानी कि भिंड डिस्ट्रिक्ट में जो भी बच्चे हैं वो फॉर्म भर ही नहीं सकते हैं, कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, उनके लिए सीट खाली ही नहीं है। अब बैतूल डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें, मैं मध्य प्रदेश की एग्जाम्पल ले रहा हूं ना, तो इसमें टोटल वैकेंसी है वन, मतलब एक ही सीट खाली है, और वो सीट जो खाली है वो गर्ल्स के लिए है, मतलब इसमें कोई भी लड़का फॉर्म भर ही नहीं सकता, ठीक है। इसमें देखो, जैसे इसमें दो सीट टोटल खाली है और दोनों जो खाली है वो रूरल क्षेत्र के लिए खाली है, यानी कि इसमें शहरी बच्चा फॉर्म नहीं भर सकता। अगर आप शहर से हो तो फॉर्म नहीं भर सकते हो। जो वो दो सीटें हैं ना वो रूरल के लिए, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे के लिए खाली है। उसमें से भी एक गर्ल होनी चाहिए, यानी कि इन दो में से ना एक लड़की होनी चाहिए। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एक लड़की होनी चाहिए, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र का एक लड़की।
और एक लड़का, मतलब एक तो ओपन है, चाहे दोनों भी लड़कियां हो सकती हैं, लेकिन कम से कम एक लड़की तो जरूर होगी, क्योंकि यहाँ पे Reservation वहां पे एक गर्ल के लिए है, मतलब एक लड़की छोड़ करके गई है Navodaya Vidyalaya, ऐसे आप समझो, ठीक है। तो ये Reservation का I hope कि सीन आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अभी आपको बता देता हूं मैं, अच्छा चलो ये तो अगर आपके भाई बहन सिक्स क्लास की तैयारी कर रहे हैं Navodaya Vidyalaya की, तो अर्जुन बैच चल रहा है द्रोण School के ऐप में, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। इसके अलावा सैनिक School का भी अभी बताऊंगा कि कैसे डाउनलोड आप कर सकते हो prospectus, ठीक है। सैनिक School की भी तैयारी हमारे ऐप के अंदर चल रही है, नवोदय का फिफ्टी मॉडल पेपर का सीरीज है, मॉक टेस्ट है, 9th के लिए नहीं है, अभी सिक्स के लिए है। तो अगर आपके भाई बहन सिक्स की तैयारी कर रहे हैं तो जरूर से रिकमेंड करो द्रोण School का ऐप डाउनलोड कर लेना। अच्छा अभी बता देते हैं, हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको जो है prospectus डाउनलोड करना है, वो लिस्ट आपको कैसे डाउनलोड करनी है। तो लिस्ट देखो, आपको जब आप इस पे आपने इस पे क्लिक किया इस, इस लिंक पे, तो यहाँ पे देखो दिख रहा है एक चीज कि click here to view notification, prospectus कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये prospectus आपको दिख जाएगा, यहीं से मैंने सारी इन्फॉर्मेशन ली हुई है, ठीक है। तो इसको आप पढ़ भी सकते हो, अपने हिसाब से अच्छे से पढ़ सकते हो। और लास्ट में जाओगे ना तो यहाँ पे सिलेबस भी दिख जाएगा आपको। एक मिनट मैं दिखाता हूँ, ये देखो Exam pattern वगैरह सब मैंने यहीं से स्क्रीनशॉट लिया हुआ था। और देखो ये सिलेबस आपको दिख गया कि इंग्लिश में कितने सारे टॉपिक्स आने वाले हैं, ये देखो सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं यहाँ पे। इसके अलावा आप देखो कि हिंदी के भी टॉपिक्स दिए हुए हैं, इसके अलावा साइंस एंड मैथ्स के भी टॉपिक्स यहाँ पे दिए हुए हैं। लास्ट में अगर आप जाओगे तो लास्ट में सीट्स आपको मिल जाएंगी, कहाँ पे कितनी सीट्स खाली है। देखो ये पूरा पीडीएफ दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे कि मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ था सिर्फ इसका, ये चार का लिया हुआ था ना, ये भिंड, बैतूल, फिर ये ये चारों मैंने लिया हुआ था यहाँ से स्क्रीनशॉट ऐसे। तो आप यहाँ पे पूरा का पूरा लिस्ट देख सकते हो, पूरा का पूरा पीडीएफ यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना। तो आपको कैसे डाउनलोड करना है, यहाँ पे जाना, यहाँ पे application वाले पे क्लिक करना, उसके बाद से यहाँ पे click here to view notification, ठीक है। prospectus देखने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना, आपको मिल जाएगा, ठीक। चलो उम्मीद करता हूँ कि सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर आपको अभी भी कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना जरूर, मैं आपके कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को रिजॉल्व करूं, ठीक है। चलो फिर आपसे मिलते हैं कुछ इसी तरह के नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।